हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए और एंटरटेनमेंट तो है ही आपको नए नए ट्विस्ट देने के लिए। रातों रात किसकी कौन सी हवा उड़ा दी जाए या रातों रात कौन से स्टार को बदनाम कर दिया जाए या रातों रात कौन से स्टार की पोजीशन में चार चांद लग जाए, पता नहीं चलता। भाई मूवी देखते थे हम ऐसी कि रातों रात जो है स्टार बन जाते हैं, अब तो हम यहाँ रियल में देख रहे हैं। जब कहते हैं ना, जब आप खान में जाओगे तभी तो पता चलेगा कि कोयले की खान में वाकई हीरा है या नहीं है। तो ऐसे ही मैं बात करने वाली हूँ आपके gum hai kissi kay piyar के फर्स्ट सीज़न की, नील भट्ट और प्यारी Aishwariya Sharma उर्फ पत्रलेखा एंड विराट। दोनों को फैंस ने बहुत प्यार दिया, या कह सकते हैं gum hai kissi kay piyar से इन्हें एक नई पहचान मिली, घर घर में इन्हें जाना गया। ऐसे में दोनों ही जो हैं रियल में हस्बैंड वाइफ हैं। ऐसे में कई बार दोनों ट्विटर पे ट्रोल भी हुए हैं। उसके बाद ये दोनों हमें bigg boss के घर में भी नज़र आए, लेकिन इसके रिश्तों में कोई भी दरार नहीं आई। जहाँ पे जो है काफ़ी कोशिश की गई इनके जो है रिश्ते में दरार डालने की, bigg boss में नाम उछले, कीचड़ उछला, लेकिन इनकी शादीशुदा लाइफ पर कोई भी असर नहीं पड़ा। चलिए कह सकते हैं कि भाई जोड़ी हो तो इनके जैसी। ऐसे में ये बेस्ट कपल का कई जगह अवार्ड भी ले चुके हैं। ऐसे में जो है इन दिनों जो है ये कलर पर नज़र आने वाले हैं। भाई क्यों नहीं नज़र आएंगे, क्योंकि जो bigg boss का हिस्सा हो जाता है कलर के हर प्रोजेक्ट पर वो नज़र ज़रूर आता है। तो ऐसे में होली स्पेशल आपको नज़र आएगा ट्वेंटी थर्ड ट्वेंटी थर्ड जो है आपका मार्च से। तो ऐसे में होली सेलिब्रेशन में काफ़ी सितारे जो हैं हिस्सा लेकर आपको एंटरटेनमेंट करने वाले हैं। हमेशा ही कलर की होली स्पेशल होती है, भाई उसका नाम ही कलर है, अगर कलर पे कलर नहीं बिखेरेगा तो फिर क्या करेगा। ऐसे में वहाँ पर आपके नील भट्ट और Aishwariya Sharma भी पहुँचे। अचानक से Aishwariya Sharma को चक्कर आ गया। बस फिर क्या भैया, कहते हैं ना शादीशुदा बहू को चक्कर आने का मतलब आप जानते हैं, ये कहानियाँ हमने सीरियल में ही देखी हैं। बस कह दिया भैया मम्मी बनने वाली हैं, बधाई हो। बस भैया पहला बच्चा आने वाला है, दो साल बाद शादी के पहला बच्चा आने वाला है। बस जमकर लोगों ने बधाई देनी शुरू कर दी। जब उनका वहाँ चेकअप हुआ तब पता चला ऐसी कोई भी न्यूज़ नहीं है और उनका बीपी लो हो गया था। ऐसे में जब वो अपना वहाँ से शूट कर कर लौटी तो सोशल मीडिया तो हर कोई चेक करता है। ऐसे में देखा भैया दमदार लोग बधाई दे रहे हैं। ऐसे में उन्होंने कहा लोगों को कुछ काम नहीं रह गया क्या, अगर कल किसी बुढ़ी अम्मा को भी जो है चक्कर आ गया तो लोग कहेंगे भैया इस उम्र में दादी बनने वाली है, दादी दादी बनने वाली है।
तो ऐसे में जो है ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है, मेरा बीपी लो हो गया था और मैं कोई प्रेग्नेंट नहीं हूँ और जब बेबी की प्लानिंग होगी तो हम अपनी सोशल मीडिया पे खुद आपको बता देंगे। तो इस तरह की अफवाहें मत उड़ाइए। ये तो आप जानते हैं कि Aishwariya Sharma जो है जवाब ऐसे देती है कि फैंस के दिल को तो बुरा लगता ही है, जो उन्हें ना चाहते हैं उनके तो सीधा दिल पर चुभता है। तो ऐसे में आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।